साइट ख़बरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लोसिव ख़बरें तो महरास्ट्र में चुनाओ करीब है और जैसे जैसे इलेक्शन पास आ रहे हैं ऐसे वैसे ही आरोप और प्रत्यारोप जम कर हो रहे हैं शिंदे गुट उद्दव गुट और बीजे पी में खूब तू तू मैं में हो रही हैं मगर इन सब के बीच पिस रहे हैं आदित्य ठाकरे जी हां महरास्ट की राजनीती में आदित्य ठाकरे पर हर किसी की नजर है हर कोई निशाना बना रहा है और अब घबर आ रही है कि इन सबसे तंगा कर आदित्य ठाकरे गोवा चले गए हैं और वो भी बॉलीवुड की एक्ट्रेस के साथ पर इसकी पोल किसी ओने नहीं बलकि बीजेपी नेतव नितेश राने ने खोली हैं अब इस खबर के लीक होने के बाद तो उद्दव ठाकरे और संजे राओ दोनों ही आग बबूला हो गए हैं महरास्ट की राजनीती में तो मानों भूचाल सा आ गया उद्दव ठाकरे की पार्टी में तो मानों हंगामा बरप गया क्योंकि नितेश राने ने आदित्य ठाकरे की गोवा टूर को लेकर काफी कुछ बड़ा खुला सा कर दिया बीजेपी नेता और सुर्शान सिंग राजपूत के केस के बाद लगातार आदित्य ठाकरे को निशाना बनाने वाले नितेश राने ने प्रेस कॉन्फरेंस की और आदित्य ठाकरे के गोवा टूर को लेकर कहा कि आदित्य सबकी आँखों में धूल जोग कर गोवा गए हैं नितेश राने ने कहा कि आदित्य ठाकरे अपनी पार्टी के सामने गोवा सिंदू दूर्ग के दौरे के नाम पर गए हैं मगर आदित्य का गोवा जाने का मकसद चुनावी दौरा बिल्कुल भी नहीं हैं बलकि वो तो गोवा में रंग रलिया मनाने गए हैं नितेश राने ने साफ साफ शब्दों में कहा कि सिंदू दूर्ग दौरे से जुड़ी बैट के और फिल्म महुत सव संयोग तो नहीं हो सकता राने ने कहा कि आदित्य ठाकरे गोवा में नाचने गाने और मोज बस्ती करने गए हैं और वो भी बॉलिवुड की एक्ट्रेस के साथ राने ने बिना नाम लिये कहा कि आदित्य ठाकरे बॉलिवुड की इस एक्ट्रेस के साथ गोवा गए हैं दोनों एक ही फ्लाइट से गोवा पहुंचे हैं और एक होटल में रुके हुए हैं। राणी ने यहाँ पर हस्ते वे कहा कि कमरा भी एक ही हो तो हमें नहीं पता। मगर ये पता है कि आदिते सिंधु दुर्ग के नाम पर गोवा में मोज काटने गए हैं। राणी ने कहा कि गोवा में क्या होता है सबको मालू है, शराब और शबाब के बीच क्या-क्या चलता है वो सबको पता है। राणी ने कहा कि हम आदिते की पर्सनल लाइफ पर कुछ नहीं कह रहे मगर पार्टी के काम और बैटको के नाम पर इस तरह मोच काटना बिल्कुल भी सही नहीं है गूमने जाना है तो सिंधु दूर्ग को बीच में क्यों लाए ये सिंधु दूर्ग और महारास्ट से साफ त तो बुरी तरह भड़के हुए हैं मगर आदित्य ठाकरे का लड़क पन जाने का नाम नहीं ले रहा तो नितेश राणी ने आदित्य ठाकरे पर खुलेया मोच काटने और रंग्रलिया मनाने के आरोप लगा दिये और अब इन आरोपों पर आपका क्या कहना है क्या आदित् यह अपोजिट पार्टिया ऐसे आरोप लगा रही हैं आप भी अपनी राई कमेंट बॉक्स में जरूर दे और वीडियो को भी शेयर करें